हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है। Cbse Class 10th से 12th तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए चार महत्वपूर्ण अपडेट्स आई हुई हैं, तो इसके बारे में आप सभी को मैं बताना चाहूँगा। तो वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक देखते रहें ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ सके। जैसे कि आप सभी को पता है कि जो कोरोना वायरस के जो केस है वो दिन ब दिन अभी बढ़ते जा रहा है। अगर हम 30 अप्रैल का बात करें तो 30 अप्रैल को जो नया केस मिला हुआ है एक दिन का, वो है 4,01,993। अगर हम सेवन डे एवरेज का बात करें तो ये है 3,64,927। तो इसको देखते हुए जो अभी क्लास नाइन्थ में होंगे या फिर टेंथ में होंगे, एलेवेंथ में है, ट्वेल्थ में है, किसी भी क्लास में अगर आप होंगे तो आपके जो स्कूल और कॉलेज हैं वो गवर्नमेंट की तरफ से ये आदेश दिया गया है, काफ़ी स्टेट्स में ये बोल दिया गया है कि जो आपके स्कूल या फिर कॉलेज हैं वो 31 मई तक बंद रहेंगे, यानी कि 31 मई तक आपके स्कूल या फिर कॉलेज नहीं खोले जाएंगे। और अगर स्थिति इसी तरह से बनी रही तो आगे भी बढ़ने की ये उम्मीद है, आगे भी अभी नहीं खोले जाएंगे। और अभी तो खैर 30 अप्रैल का ये आंकड़ा आप लोग को मैं दिखा रहा हूँ, आगे ये और भी ज़्यादा बढ़ने की उम्मीद है। 15-20 मई तक ये पीक पर रहेगा, ऐसा यहाँ पे अनुमान लगाया गया है। तो अभी 31 मई तक आपके स्कूल कॉलेज नहीं खोले जाएंगे, ये पहली अपडेट थी। अब जैसे कि आपको पता ही है कि जिस तरह से यहाँ पे केसेस बढ़ रहे हैं तो इसको थोड़ा सा नॉर्मल होने में भी समय लगेगा। तो जो क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं, क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स की तरफ से ये बार बार मांग किया जा रहा है कि जो बोर्ड एग्जामिनेशन है, जैसे कि आपको पता ही है कि ट्वेल्थ का पोस्टपोन किया गया है, पोस्टपोन करने से स्टूडेंट्स अभी कंफ्यूज हैं कि वे तैयारी कैसे करेंगे। इसके लिए क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जामिनेशन को भी रद्द करने की मांग की जा रही है, यानी कि बोर्ड एग्जामिनेशन क्लास ट्वेल्थ का भी कैंसिल हो जाए, ऐसा बहुत सारे स्टूडेंट्स की तरफ से, पेरेंट्स की तरफ से या फिर जो भी टीचर्स मंत्री की तरफ से जो है वो बोला जा रहा है। और हम उम्मीद करते हैं कि जिस तरह से क्लास टेंथ के एग्जामिनेशंस को कैंसिल किया गया है, इसी तरह से क्लास ट्वेल्थ के भी बोर्ड एग्जामिनेशन को कैंसिल किया जा सकता है और इसके बारे में हमें जून का पहला वीक तक पता चल जाएगा। हालांकि इसके बारे में एक और मैं आप लोग को जानकारी देना चाहूँगा क्लास ट्वेल्थ के ही स्टूडेंट्स के लिए कि जो सीबीएसई है, सीबीएसई ने Question Bank भी अभी काफ़ी जो सब्जेक्ट्स हैं उसके बारे में यहाँ पे दे दिया है। तो जो स्टूडेंट्स अभी क्लास अलेवेंथ से ट्वेल्थ गए होंगे या फिर ट्वेल्थ का अगर बोर्ड परीक्षा हो जाता है किसी भी कारण से, तो यहाँ से आप अपने एग्जामिनेशंस की तैयारी कर सकते हो। और जो अलेवेंथ से ट्वेल्थ गए हैं तो भी आप यहाँ पे सीबीएसई जो Question Bank यहाँ पे निकाली हुई है, जो कि यहाँ पे आपको सब सभी सब्जेक्ट्स अभी फ़िलहाल नहीं दिख रहे होंगे, लेकिन काफ़ी सब्जेक्ट्स का उन्होंने अपलोड कर दिया है। तो यहाँ से आप अपने एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकते हो, चाहे आपका कोई भी स्ट्रीम हो, आपको यहाँ पे जो है सब्जेक्ट दिख जाएगा।
तो ये था क्लास ट्वेल्थ के लिए अपडेट्स। और अगर हम यहाँ पे अब क्लास टेंथ का बात करें तो क्लास टेंथ के जो स्टूडेंट्स हैं वो रिज़ल्ट को लेके कंफ्यूज्ड हैं, कब आएगी। तो यहाँ पे एक एक्सपेक्टेड डेट बताई गई है कि जून का सेकेंड वीक तक क्लास टेंथ के रिज़ल्ट को निकाला जाएगा। और आपको जो बहुत सारे जगहों पे ये दिखाया जा रहा है कि आपको एडमिट कार्ड नहीं दिया जाएगा और जो रिज़ल्ट है वो आपको स्कूल के तरफ से यानी कि ऑनलाइन नहीं निकाला जाएगा, डायरेक्ट स्कूल के तरफ से ही दी जाएगी। तो ये ऐसा नहीं होगा, आपको स्कूल के तरफ से दी जाएगी, लेकिन ऑनलाइन भी आपको ज़रूर मार्कशीट देखने को मिलेगा और एडमिट कार्ड भी आपको मिलेगा। तो आप लोग इधर उधर ध्यान न दें, आपको समय आने पे ये सारी चीज़ों के बारे में जानकारी मिल जाएगी। जब एडमिट कार्ड दिया जाएगा तो उसके बारे में भी आप लोग को बता दूंगा, चाहे रिज़ल्ट जब निकाली जाएगी तो उसके बारे में भी आप लोग को इन्फॉर्मेशन कर दूंगा। फ़िलहाल जो यहाँ पे एक जो क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है कि जो एग्जामिनेशंस है वो कैंसिल कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि अभी जो कोविड नाइन्टीन के जो केसेस हैं वो वाकई में बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है और आने वाले दिनों में दस पंद्रह दिनों में ये पीक पर चलने वाला है। तो हम उम्मीद करते हैं कि जिस तरह से क्लास टेंथ के एग्जामिनेशंस को कैंसिल किया गया है, जो हमारे शिक्षा मंत्री हैं डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी ने आके उन्होंने बोला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आदेश पे, तो इसी प्रकार से ट्वेल्थ के भी बोर्ड एग्जामिनेशंस को कैंसिल कर दिए देंगे, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। सो आज के लिए बस इतना ही। और भी जो नई नई अपडेट्स आएंगी तो वो मैं आप लोग को देता रहूँगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.